हाय एवरीवन, सो गाइस यहाँ आज हम बात कर रहे हैं creta के बारे में। भाई creta के आप लोगों ने हमारे बेसिक वेरिएंट के इंटीरियर्स का मेकओवर तो काफी सारा देखा था। भाई आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ creta का टॉप वेरिएंट का मेकओवर जो कि Car Stylein ने किया है। यस, आप लोगों ने बिल्कुल सही सुना है कि इसका हम लोगों ने मेकओवर किया। अगर मैं बात करूँ इसके वेरिएंट की तो भाई ये इस गाड़ी का टर्बो वेरिएंट है, आप देख सकते हैं। पीछे की तरफ जाएंगे तो यहाँ से आप देखिए creta का टर्बो वेरिएंट है। अब मैं बता देती हूँ कि इसके ऊपर हम लोगों ने क्या-क्या चीजें की है। इस गाड़ी को सबसे पहले हम लोगों ने प्रोटेक्ट किया है गरवारे की पेंट प्रोटेक्शन फिल्म में, जिसके अंदर हम लोगों ने गरवारे का प्रीमियम सीरीज इंस्टॉल करके दिया है, क्योंकि डार्क कलर्स को मेंटेन करना काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है, तो उसके लिए हम लोगों ने पीपीएफ एप्लीकेशन किया है। भाई अब बात आती है उसकी मेन चीज कि इसके अंदर इंटीरियर कैसा किया है। तो इंटीरियर देखने से पहले एक बार गो थ्रू कर लेते हैं इसका बिफोर लुक, ताकि आप एग्जैक्टली और इजीली कंपैरिजन कर पाए। तो भाई बिफोर के बाद यहाँ आप देख सकते हैं इस गाड़ी का जो इंटीरियर मेकओवर किया है वो डुअल टोन में किया गया और इस बार आपको कंप्लीटली वाइन लुक इसकी देखने को मिलने वाली है। तो इसके अंदर क्या क्या चीज़ें स्पेशल है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। भाई एक जो स्पेशल चीज़ है जो कि मैंने, अ, हम जो कि हम लोगों ने अपने लास्ट वाले creta के इंटीरियर्स में नहीं किया था, थोड़ा सा क्लोजअप में आई, वो है इसका ये सेंटर कंसोल पैनल पे जो जिस तरीके से ये वाइन टच दिया गया है, ये उसकी पूरी लुक को ही काफ़ी ज़्यादा इन्हांस कर रहा है। साथ ही में जो ये कलर कॉम्बिनेशन है ये हमारे डार्क ग्रे के साथ भी काफ़ी ज़्यादा मैच कर रहा है, जो कि एक अलग ही लुक आप लोगों को देखने को मिलने वाली है। डोर्स पे यहाँ पे आपको लेदर सॉफ्ट कोटिंग के साथ साथ लेदर अपहोल्स्ट्री भी दिखेगी, हैवी कुशनिंग के साथ वाइन कलर का ही यहाँ पे आपको थ्रेड वर्क भी देखने को मिलने वाला है, वो यहाँ पे आप देखिए। पावर विंडोज की बात करूंगी भाई, यहाँ पे आपको देखने को मिलने वाला है अपना पियानो फिनिश जो कि इस गाड़ी के लुक को इन्हांस कर रहा है। अब हम बात करते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील की। भाई यहाँ पे हम लोगों ने स्टीयरिंग व्हील को रखा है कंप्लीटली वाइन लुक के साथ, वो यहाँ पे आप देखिए। साथ में अगर मैं बात करूं इसके डैशबोर्ड की, भाई यहाँ पे आप देखिए डैशबोर्ड का जो लुक है वो हम लोगों ने डुअल टोन में रखा है। ऊपर की तरफ आपको वाइन लुक देखने को मिलने वाली है, प्लस नीचे की तरफ यहाँ पे हम लोगों ने कर दिया पियानो फिनिश, एक एलिगेंट इंटीरियर इसकी स्क्रीन और इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के साथ काफी ज्यादा अमेजिंग लग रहा है भाई पियानो फिनिश का लुक तो। और उसके बाद बताऊं उससे सबसे ज्यादा जबरदस्त चीज है इस गाड़ी की सीट्स। यहाँ पे आपको बहुत ही डिफरेंट स्टाइल की सीट्स देखने को मिलने वाली है। इस गाड़ी को हम लोगों ने सिंपल सोबर के साथ एक अट्रैक्टिव डिजाइन बनाया है, क्योंकि इसके अंदर जो ये यू शेप दिया गया है ये अपना सिल्वर कलर के अंदर है, जो कि हमारे सिल्वर पार्ट्स के साथ कंप्लीटली मैच है और एक एलिगेंट और एक डिफरेंट लुक दे रहा है। भाई यहाँ मैं आपको बताने वाली हूँ कि हम लोग जब भी किसी भी गाड़ी का मेकओवर बनाते हैं या इंटीरियर डिज़ाइन करते हैं कलर कॉम्बिनेशन तो भाई हम लोग करते हैं बहुत ही ज़्यादा मेहनत, क्योंकि कंप्लीट मेहनत लग जाती है कि कैसे कुछ अलग कर पाए और उसको हमारे इंटीरियर से मैच कर पाए। उसके बाद आप यहाँ देखिए कि इस गाड़ी के अंदर जो परफोरेशन यूज़ किया गया, इसमें भी हम लोगों ने अच्छा खासा दिमाग लगाया है कि इसके अंदर हम लोगों ने परफोरेशन सिंगल डॉट की नहीं किया, फोर डॉट्स का किया है, जो कि इस लुक को काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट बना रहा है, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। उसके बाद वाइन कलर का भी थ्रेड वर्क बनाया गया है, लगाया गया है इसके अंदर, और जो थ्रेड वर्क यूज़ किया गया है उसकी स्टिचिंग आपको बिल्कुल प्रॉपर देखने को मिलने वाली है, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। जैसा कि आप लोगों ने मेरी लास्ट, हमारी लास्ट वीडियो देखी थी कि उसके अंदर हम लोगों ने पूरा प्रोसेस बताया था कि कैसे हमारे जो सीट्स है वो एयरबैग फ्रेंडली है, तो उसके लिए उसका लिंक हम लोग फिर से अपनी वीडियो में ऐड कर देते हैं, ताकि अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप फिर से देख सकते हैं, जिसमें हम लोगों ने कंप्लीट डिटेल दिया था कि कैसे ये सीट कवर्स आपके एयरबैग फ्रेंडली हैं। साथ में अगर हम बात करें यहाँ पे डिजाइनिंग की, तो आप देखो मतलब इस बार आप बोलेंगे कि यार creta में कुछ तो अलग डिजाइन ही दे दिया। शेप जिस तरीके की है उस तरीके के डिफरेंट डिजाइन के साथ एक अमेजिंग लुक यहाँ देखने को मिलने वाली है। अब खास बात रहती है भाई, डिजाइन हम चाहे कोई सा भी दे, कंफर्ट में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। तो यहाँ पे हम लोगों ने हैवी कुशनिंग भी एड ऑन कर दी है, जो कि इस लुक के साथ काफी ज्यादा अमेजिंग लग रही है। भाई यहाँ पे एक डुअल टोन इंटीरियर रेडी करके दिया है, और ना अब सच बताऊं तो हम लोगों की नजर ना इसके ये कंसोल पार्ट से हट ही नहीं रही है, जो एक डिफरेंट you know इस मेन ऑफ अट्रैक्शन बोल सकते हो आप इसके कंसोल की तरफ। और पीछे से भी एक बार हम लोग सीट्स को चेक कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखिए सीट्स को चेक कीजिए कि यहाँ पे जो डुअल टोन सीट्स का भी आ रहा है, जो plastic part already top model के सीट्स में लगा हुआ होता है, उसके साथ मैचिंग होने के बाद सीट्स काफी अट्रैक्टिव लग रही है। अगर आप इस सेंटर कंसोल का जो ये रियर एसी वेंट वाला पार्ट है, इसको वाइन कलर का किया है, ये भी एक पीछे से एक अलग ही लुक दे रहा है। यस, अभी हम लोगों ने पीछे की सीट्स को पूरा कवर अप कर दिया है, क्योंकि हम लोग कस्टमर को कार डिलीवर कर रहे हैं। सो गाइज इसे कहते हैं कि बेस मॉडल ही नहीं, टॉप को भी बना दिया सुपर टॉप। भाई और एक और चीज़ मैं आपको बताने वाली हूँ कि ये वाइन कलर कॉम्बिनेशन बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है इस कलर के साथ। इसके अलावा भी आपको यहाँ पे काफ़ी सारे कलर ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो गाइज आप हमें कॉल कर सकते हैं, नंबर रहेगा seven two seven one nine three nine three nine three. So guys hopefully आप लोगों को ये कलर कॉम्बिनेशन पसंद आएगा, तो प्लीज़ अपने वैल्यूबल कमेंट्स देके ज़रूर बताइएगा कि ये कलर कॉम्बिनेशन आप सभी लोगों को कैसा लगा। तो गाइज हम फिर से मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, एक न्यू कलर के साथ। तब तक के लिए stay safe, stay tuned, bye bye.